हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम त्रिकोणमिति का एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को यहाँ पे हल करेंगे, जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स आपके सामने एक क्वेश्चन है कि tan theta plus cot theta equal to two, तो tan square theta plus cot square theta का मान ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स आपको इस प्रश्न में क्या करना है कि tan square theta plus cot square theta का मान ज्ञात करना है। तो फ्रेंड्स चलिए इसको हल करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पहले आप लिखेंगे हल, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स दिया कितना है कि tan theta plus cot theta equal to two. देखिए फ्रेंड्स अब इस प्रश्न को हल करने से पहले आपको देखना पड़ेगा क्या लाना है, tan square plus cot square लाना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए आपको इस प्रश्न को हल करने से पहले आपको एक फार्मूला पता होना चाहिए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है friends, A square plus B square plus two A B. ये फार्मूला यदि आपको याद है तो ये क्वेश्चन आप सिंपल तरीका से हल कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स क्या करना है आपको, लिखिए है tan theta plus cot theta बराबर दो। अब यहाँ पे फ्रेंड्स क्या करेंगे आप, थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेते हैं। अब यहाँ फ्रेंड्स क्या करना है, लिखना है कि दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, दोनों पक्षों का वर्ग करने का मतलब होगा, यहाँ लिखिए tan theta plus cot theta का होल स्क्वायर, यानी कि वर्ग मतलब होल स्क्वायर, यहाँ पे क्या हो जाएगा दो का होल स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ये ए प्लस बी यानी कि देखिए ये आपका ए के जगह पे हो गया, ये क्या हो गया आपका बी के जगह पे, यानी यहाँ पे लिखा ए स्क्वायर अर्थात यानी कि टेन थीटा का whole square plus B square का मतलब काट थीटा का होल स्क्वायर प्लस देखिए टू ए बी यानी टू ए का मतलब हो गया टेन थीटा और बी का मतलब हो गया काट थीटा, यहाँ पे काट थीटा बराबर। देखिए फ्रेंड्स जब दो का स्क्वायर करेंगे तो दो दूना के चार हो गए, यहाँ पे आप चार लिख लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स ये होल स्क्वायर का मतलब हो गया कि आपका लिखा है टेन स्क्वायर थीटा प्लस ये क्या हो जाएगा आपका काट स्क्वायर थीटा प्लस देखिए टू ए बी यानी कि टू, यहाँ पे कितना है फ्रेंड्स लिखिए two tan theta into cot theta बराबर चार। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है tan theta into cot theta. तो फ्रेंड्स आपको ये एक फार्मूला यहाँ पे पता होगा, थोड़ा सा इसको स्क्रॉल कर लेते हैं। Tan theta into cot theta, इसका मान कितना होता है फ्रेंड्स एक होता है। ये फार्मूला होता है कि tan theta into cot theta का मान कितना होता है एक। तो यहाँ पे लिखिए फ्रेंड्स देखिए tan square theta plus cot square theta plus दो गुणे यहाँ पे कितना है tan theta into cot theta का मान कितना होता है एक होता है बराबर चार। Tan square theta plus cot square theta, जब दो का एक में करेंगे तो दो हो जाएगा बराबर चार। देखिए फ्रेंड्स आपको tan square theta plus cot square theta का मान ज्ञात करना है, तो यहाँ से क्या करेंगे दो का इस साइड पक्षांतर कर लेंगे। तो यहाँ पे लिखिए tan square theta plus cot square theta बराबर देखिए चार, दो को पक्षांतर करेंगे तो इसका चिन्ह बदल जाता है तो माइनस दो हो जाएगा, यानी कि tan tan square theta plus cot square theta बराबर चार में से दो जाएगा फ्रेंड्स कितना हो जाएगा दो। और फ्रेंड्स यही जो आपके सामने आ रहा है कि tan square theta plus cot square theta equal to दो, यही फ्रेंड्स क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.